नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ब्रेड खाने के नुकसान के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सुबह की भाग दौड़ ने ब्रेड को हम सभी के घर का अनिवार्य हिस्सा बना दिया है। ब्रेकफास्ट तैयार करने की हड़बड़ी और खाने की जल्दबाजी में ब्रेड से दूसरा विकल्प हमें नज़र नहीं आता है। चाहे वो फटाफट से तैयार हो जाने वाला सैंडविच हो, ब्रेड जैम हो या फिर ब्रेड मक्खन, ये हम सभी के जीवन का हिस्सा बन चुका है। पर क्या आप जानते हैं ब्रेड खाना कितना अधिक नुकसानदायक हो सकता है? अब मैं आपको बताती हूँ ब्रेड खाने के नुकसानों के बारे में। दूसरी चीज़ों की तुलना में ब्रेड में बहुत कम पोषक तत्व होते हैं। न तो ब्रेड खाने से फाइबर मिलता है, न ग्रेन्स का पूरा फ़ायदा। एक तरीके से कोई भी पोषक तत्व हमारे शरीर में नहीं जाता है। अगर आप ब्रेड की आदत को छोड़ नहीं सकते तो वाइट ब्रेड की जगह होल ग्रेन ब्रेड खाना शुरू कर दीजिए। वाइट ब्रेड की तुलना में यह सबसे ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इससे आपका स्वास्थ्य स्वस्थ रहेगा। ज़्यादातर ब्रेड में बहुत अधिक मात्रा में नमक होता है, इससे शरीर में सोडियम की मात्रा के संतुलन पर असर पड़ता है। आप चाहे तो घर पर ब्रेड तैयार कर सकते हैं और उसमें नमक की मात्रा को संतुलित रख सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप ब्रेड के बहुत शौकीन हैं तो आपका वज़न बढ़ना लगभग तय है। इसमें मौजूद नमक, चीनी वज़न बढ़ाने में कारगर है। अगर आपने ध्यान दिया हो तो पाया होगा कि ब्रेड खाने के बाद भी भूख शांत नहीं होती है। ये फीलर की तरह काम करता है, लेकिन इसे एक वक्त के आहार के रूप में लेना सही नहीं है। वैसे तो ब्रेकफास्ट सबसे अधिक जल्दी होना चाहिए। ऐसे में आपके लिए ब्रेड का विकल्प तलाशना बेहद ज़रूरी है। तो देखा फ्रेंड्स, आपने ब्रेड खाने के क्या-क्या नुकसान होते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।